मुझे जाति शब्द से नफरत है। इस वास्तव में आज के दौर में, आज के युग में हमें जातियों की आवश्यकता है नहीं है, तो हमें जनगणना की आवश्यकता किस लिए पड़ गई?
जनगणना के आधार पर क्या होता है? राहुल गांधी या नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव क्या है, वो अपने परिवार के लोगों के हाथ से पानी नहीं पिएंगे, वो किससे पिएंगे? जो कमजोर वर्ग है उनसे पिएंगे।
के कपड़े भी जो है ना पुजारी ही चेंज करेगा, तो इससे ये मेंटालिटी लोगों में फील नहीं आ रही है कि भाई ये भगवान के अगर हम मैं कपड़े उतार सकता हूँ तो किसी भी औरत को मैं नंगा कर सकता हूँ। तो ये एक बहुत ज़्यादा जो है विषैला जो है मिशन जो है जो युवाओं में जा रहा है। आज अगर S C S T O B C O B C खासकर ओ बी सी की गिनती हो रही है तो लोगों के पेट में दर्द हो रहा है।
नमस्कार, मेरा नाम है नूरजो और इस वक्त मैं मौजूद हूँ JANTAR MANTAR पर। जिस तरीके से जातीय जनगणना जो चल रही है, वहीं राहुल गांधी कह रहे हैं कि जातीय जनगणना होनी चाहिए, लेकिन वहीं यहाँ कुछ लोग हैं जो उसका विरोध कर रहे हैं। तो आइए जानते हैं कि इनकी समस्या क्या है जातीय जनगणना से।
जाति जनगणना से समस्या नहीं मुझे, मुझे जाति शब्द से नफरत है।
तो फिर किस चीज़ से?
इस देश में जो जाति के आधार पर एक बार फिर से जलजला लाने की कोशिश है, समाज में भाईचारा को ख़त्म करने की कोशिश है, हम उसका विरोध करते हैं। वास्तव में आज के दौर में, आज के युग में हमें जातियों की आवश्यकता है नहीं है, तो हमें जनगणना की आवश्यकता किस लिए पड़ गई?
लेकिन जातियों के माध्यम से ही तो पता चलेगा ना कि कौन सा कौन नीचे उसमें है और कौन सा ऊपर उसमें है।
हाँ, बहुत अच्छा सवाल है। हम ये पता लगाना चाहते हैं कौन गरीब है कौन अमीर है, यही पता लगा, तो उसमें जाति को क्यों लेकर आ रहे हैं? हमें तो जो कुपोषित लोग हैं, जो पीड़ित लोग हैं, जो शोषित लोग हैं, जो समाज की मुख्य धारा से अलग लोग हैं, हम उन्हें तो,
लेकिन जो पिछड़ी जातियां होंगी तभी तो उनको देखेंगे ना कि आगे उनको कैसे बढ़ाया जाए।
आप समझ ही नहीं पाए बात को भी। अभी विपक्ष ये लगातार मांग कर रहा है, नीतीश कुमार जी, राहुल गांधी जी, की जो जाति आधार पर जो कमज़ोर लोग हैं हम उन्हें आगे बढ़ाना चाहते हैं, उनके संसाधन दिलाना चाहते हैं। तो मैं तो साफ साफ बोल रहा हूँ, वो जाति के आधार पर क्यों, जो कमज़ोर उनके आधार पर हो ना। ये सिर्फ एक चुनावी मुद्दा है, दो हज़ार चौबीस का इलेक्शन सर पे है। इनको पता है अगर इस तरह के मुद्दों को उठाएंगे तो निश्चित रूप से समाज दो भागों में विभाजित होगा और हिंदू वोट बैंक इन्हें मिलेगा और कहीं ना कहीं सत्ता में वापसी कर सकते हैं।
कहाँ विभाजित हो रहा है? किसी को तो दिक्कत नहीं हो रही है, लेकिन आप लोग आ गए हैं यहाँ पे,
नहीं, आप किसी कैसी बात कर रहे हैं? यानी कि आप अभी आपको पता ही नहीं है, पूरे देश में जलजला आया हुआ है मैडम। जाति आधार पर आप, मैं आपसे, ये कुछ चुनिंदा लोग हैं, उसी राजनीतिक पार्टी के कुछ चाटुकार लोग हैं जो उसका समर्थन कर रहे हैं।
लेकिन लोग साथ दे रहे हैं। लेकिन
एक नारा है, जिसकी जितनी भाग भागीदारी उसकी उतनी हिस्सेदारी, क्या कहेंगे इसके बारे में?
मैं फिर बोल रहा हूँ आपसे, जो कमज़ोर हैं उसकी भागीदारी भी करो, उसकी हिस्सेदारी भी करो, जो गरीब है उसकी भागीदारी भी करो, उसकी हिस्सेदारी भी करो, लेकिन जाति आधार पर मत करिए उस चीज़ को आप।
लेकिन जिस तरीके से जो निचली जाति के लोग हैं, लेकिन जो जो अमीर हैं वो लोग नहीं जाते हैं उनके पास, तो उसी को तो आगे बढ़ाने के लिए कर रहे हैं ना, तो आप लोग क्यों विरोध कर रहे हैं?
मैडम मैं फिर बोल रहा हूँ आपसे, हम शकल देख के तमाचा क्यों मारें? अगर तीन सौ दो का मुकदमा मर्डर के लिए लगता है, अब वो कोई भी व्यक्ति करे उसके लिए लगेगा।
नहीं, अगर इन लोगों को पूरा, अगर इन लोगों को समर्थन दिया जाए तभी तो आगे बढ़ेंगे ना, तभी तो ऊपर आएंगे।
मैं समर्थन देने के लिए मना नहीं कर रहा, मैं तो व्यक्ति विशेष की बात कर रहा हूँ। आप किसी भी व्यक्ति जाति से हो, विरोध कर रहे हैं पूरा और डटकर विरोध कर रहा हूँ, डंके की चोट पर कर रहा हूँ।
लेकिन आप तो जातीय जनगणना का विरोध ही कर रहे हैं ना, अब विरोध क्यों कर रहे हैं जातीय जनगणना का, पहले ये बताइए।
नहीं, देखिए पत्रकार महोदय, कोई विरोध नहीं, ना विरोध है ना क्रोध है, इस बात पर शोध है और बीच में हटाया जाएगा जो अवरोध है, समझ रहे हैं आप। साथ के साथ ये जनगणना को लेकर विरोध नहीं है, जातिगत को लेकर विरोध है। आप जनगणना कराइए, प्रदेश में कराइए, हर राज्य में होना चाहिए, राज्य सरकारें कराए, केंद्र सरकार का भी आदेश है शायद ऐसा है, तो हम भी चाहते होना भी चाहिए, लेकिन जाति के आधार पर देखना चाहिए गरीबी में कौन कौन जी रहा है, उसके लिए भी नज़र।
यही करा के तो फिर आर्थिक रूप से मजबूत करेंगे ना।
हाँ, तो ये ये कहाँ हो रहा है महोदय? ये महोदय ये नहीं हो रहा है।
नहीं, पहले राहुल गांधी ने कहा है कि जातीय जनगणना कराएंगे, फिर आर्थिक रूप से भी कराएंगे।
देखिए, ये बात कई बार आ चुकी है, मैंने संसद में भी सुना है कि राहुल सॉरी राजीव गांधी जी ने, स्वर्गीय राजीव गांधी जी ने PARLIAMENT में कहा था, वो ये ऐसा चाहते थे, ऐसा होना चाहिए, तो ऐसा हुआ था।
सहमत है इनकी बात से?
जरूर सहमत हैं, वो तो हमारे पुरोहित हैं।
क्यों सहमत है?
देखिए, हम लोग जो गांव में जातियों के जो हमें मनुष्य कोख में जन्म हुआ है, जो सम्मान देते थे वो सम्मान खत्म हो रहा है। क्योंकि हमारे खेतों में जो भी काम करते हैं या आपके खेतों में काम करते हैं तो उनको हम खुद अपने कंधे पे, सिर पे घड़ा रख के ले जाके और पानी पिलाते थे।
लेकिन सर अंतर भी तो यही है ना कि आपका खेत काम वो करते हैं, आप मालिक हैं, वो नौकर हैं आपके।
नहीं नहीं, उनको हम सम्मान बेटा से बढ़ के देते हैं, खुद नहीं खाते, बेटा को नहीं खिलाते हैं, लेकिन उनके लिए खाना लेके जाते हैं और पानी पिलाते हैं अपने हाथों से। लेकिन जनगणना के आधार पर क्या होता है, राहुल गांधी या नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव क्या है, वो अपने परिवार के लोगों के हाथ से पानी नहीं पिएंगे, वो किससे पिएंगे? जो कमज़ोर वर्ग है उनसे पिएंगे। इसीलिए हम लोग विरोध कर रहे हैं।
नहीं नहीं, JANTAR MANTAR पर, JANTAR MANTAR,
जिस तरीके से राहुल गांधी ने बैठे प्रेस कॉन्फ्रेंस में जनगणना की, उसमें तमाम लोगों में मात्र एक ओ बी सी का निकल कर आया।
Jantar Mantar.
तो जब संस्थाओं में तमाम जो नौकरियां हैं उनमें भी कोई नहीं है तो कैसे होगा उनका उत्थान?
देखिए, अभी जो है अस्सी परसेंट आदमी हैं हर जाति में अभी भी गरीब हैं, सिर्फ बीस परसेंट जो हैं जो ऊपर के हैं। तो अस्सी परसेंट वालों को तो सुख सुविधा मिलती नहीं है, किसको मिलती है? तो बीस बीस परसेंट को,
इसीलिए तो जाति जनगणना है।
उसको दबा देते हैं। वही दो हज़ार चौबीस का चुनाव खत्म हो जाएगा।
देखिए, जब जब जो जब जो है इस देश में जो है जब E W S general category को दस परसेंट का आरक्षण MODI जी ने दिया, तब किसी ने विरोध नहीं किया। अब आप ये लोग बताइए कि इंद्र मेघवाल की हत्या कर दी जाती है कि वो जो है नीच जाति का है और जो है उसका उसने घड़ा कैसे छुआ, तो उसकी हत्या की जाती है। यानी जातिवाद तो इस देश में है। और प्रवेश शुक्ला जो है आदिवासी युवक पर पेशाब कर देता है और कहते हैं कि भाई पेशाब ही तो किया है, लेकिन क्या हम किसी पुरोहित पर बिना पेशाब कर सकते हैं क्या? अब आप देखिए हर मंदिर में हंड्रेड परसेंट आरक्षण एक ही जाति का है, तो इससे मन में विडंबना उठती है कि क्या ब्राह्मण ही श्रेष्ठ है जो पुरोहित बन सकता है? क्या महिला नी, नीची पाप योनि की है कि महिला किसी भी मंदिर में जो है पुजारी नहीं बन सकती है? एक कपड़े भी जो है ना पुजारी ही चेंज करेगा, तो इससे ये मेंटालिटी लोगों में फील नहीं आ रही है कि भाई ये भगवान के अगर हम मैं कपड़े उतार सकता हूँ तो किसी भी औरत को मैं नंगा कर सकता हूँ। तो ये एक बहुत ज़्यादा जो है विषीला जो है मिशन जो है जो युवाओं में जा रहा है, जो मणिपुर की कांड के लिए जिम्मेवार मैं उसको समझती हूँ। इसीलिए जातियाँ किसने बनाई, सबसे पहले तो इस बात पर सवाल उठना चाहिए। जो है वर्ण व्यवस्था कौन लेके आया, इस बात पर विश्वास उठना चाहिए। आज अगर S C S T O B C O B C खासकर ओबीसी की गिनती हो रही है तो लोगों के पेट में दर्द हो रहा है। जिस ओबीसी को जो है तिरसठ परसेंट आज सिद्ध कर दिया है, लेकिन अगर यही गणना आपको दिखा दे कि मीडिया में, ब्यूरोक्रेसी में, जज में, एम पी में, एम एल ए में कौन सी जाति के कितने बैठे हैं, तो ये देश जो है जाग जाएगा कि भाई जो S C S T O B C है पिचासी परसेंट उसको जो है सब सुख सुविधाओं से जो है परे कर रखा है, उसको सिर्फ जो है मेहनत कश मेहनत के लिए थोप रखा है, बाकी जो मलाई चाटनी है सत्ता की, प्रशासन की, शासन की।
लेकिन ये तो ऐसे जातियों में बांटने वाली बात हो गई ना लोगों को लोगों को
नहीं, जातियों में किसने बांटा? सबसे पहले तो ये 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 मैं कह रही हूँ ना, एक डाटा निकलवाइए, एक डाटा निकलवाइए कि सरकारी नौकरियों में, प्राइवेट नौकरियों में, एम पी में, एम एल ए में, इस देश के प्रधानमंत्री जितने भी बने हैं वो किस जाति के बने हैं? क्या एक ही जाति विशेष का तो कब्जा नहीं है इस देश पे? तो यानी जाति वो जातिवाद वो मचा रहा है। उस जातिवाद को काटने के लिए जो है हम ये प्रूव करना चाह रहे हैं कि जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी। कोई तीन परसेंट लोग हैं और वो सब चीज़ों पर कब्जा करके बैठे हुए हैं, तो ये देश जो है वो जो है ना बिल्कुल भी वो नहीं करेगा। और ये जातिगत जनगणना का विरोध जो है सिर्फ इसीलिए हो रहा है कि खुलासा ना हो जाए कि इन लोगों ने सारे देश को लूट रखा है, इसीलिए ये विरोध हो रहा है और कोई नहीं।
जिस तरीके से आपने देखा यहाँ पे जो राहुल गांधी कह रहे हैं कि जातिगत जनगणना करानी चाहिए, वहीं दूसरी तरफ जो कुछ लोग हैं जो उसका विरोध कर रहे हैं कि जाति जो जातिगत जनगणना है वो नहीं होनी चाहिए। तो इस पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिएगा।